एक ही मांग है कि समस्त लंबित भर्तियों को पूरा किया जाए। इस वक्त हम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में पहुंचे और हमारे साथ मौजूद हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हरि प्रसाद शर्मा जी। सर, सबसे पहले तो आपका नम, आपको नमस्कार। सर, मैं सबसे पहले जानना चाहूँगी कि जो छात्र हैं वो लगातार ये मांग उठा रहे हैं कि जो समस्त लंबित भर्तियां हैं उनको पूरा किया जाए। सबसे पहले बात करूंगी पटवारी भर्ती परीक्षा की। जनवरी में परीक्षा आयोजित होनी थी, लेकिन उसके बाद उसको कुछ वक्त के लिए स्थगित किया गया। तो छात्र सर लगातार आवाज़ उठा रहे हैं, उनका कहना है कि वो परीक्षा कब होगी, चाहे पटवारी हो चाहे जेई डिग्री की परीक्षा की बात करें कि वो भी पेपर लीक आउट होने के बाद उसको भी परीक्षा को रद्द कर दिया गया था, तो वो दोनों सर परीक्षा कब हो सकती है?
देखो, ऐसा है कि दोनों परीक्षाएं हमारी प्राथमिकता में है और परीक्षा की तिथि निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि परीक्षा के लिए जो उपलब्ध स्थान होते हैं स्कूलों में, शिक्षण संस्थाओं में, वो हमें कब उपलब्ध होता है। आने वाले समय में बोर्ड की परीक्षाएं हैं एवं विभिन्न परीक्षाएं यूनिवर्सिटी वगैरह की आयोजित होने वाली है। ऐसी स्थिति में हम इस बात पे ही एक्सरसाइज कर रहे हैं, होमवर्क कर रहे हैं कि हमें वो स्थान कब उपलब्ध होता है, उसी के अनुरूप फिर उसी निश्चित तिथि निर्धारित की जा सकती है।
सर, फिर भी अगर
Rajasthan patwari की न्यू एग्जाम डेट से रिलेटेड ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट आर के डॉट पर आप आ सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जाके चेक कर लीजिएगा। और आप जैसे ही इस वेबसाइट पर आते हैं तो आपके सामने आज तक की जितनी भी सरकारी नौकरी हैं उनसे रिलेटेड और इसके अलावा रीट भर्ती के ऑनलाइन फॉर्म से रिलेटेड, राजस्थान पुलिस के एग्जाम रिजल्ट कट ऑफ से रिलेटेड और राजस्थान हाईकोर्ट ग्रुप डी के एग्जाम डेट से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाती है। अगर आपको Rajasthan patwari exam date से रिलेटेड ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको सर्च बॉक्स पे आके यहाँ पे लिखना है राजस्थान पटवारी, ठीक है। और आप जैसे राजस्थान पटवारी लिखेंगे और आप सर्च बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने राजस्थान पटवारी एग्जाम से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। आप किसी भी लिंक पे क्लिक करके आप सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, जाके चेक कर लीजिएगा सारी की सारी इन्फॉर्मेशन।
मैं अगर आपसे जानना चाहूँ कि फिर भी कब जल्द से जल्द वो परीक्षाएं आयोजित हो सकती है, कुछ आप आसपास का डेट अगर बता पाएँ तो।
नहीं, देखो, मैं निश्चित तारीख तो जब तक तय नहीं होती तब तक मैं नहीं बता सकता। संभावना है कि जितना जल्द हमें उपलब्धता होगी उसी के अनुसार हम करेंगे, क्योंकि बड़ी भर्ती है, हम इसमें किसी प्रकार का वो इजी गोइंग नहीं रह सकते। हमारी है कि ये ये भर्ती हो और एक बहुत ही सही तरीके से हो और निर्धारित प्रक्रिया के तहत हो। इसके लिए पर्याप्त स्थान की उपलब्धता बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसी के अनुरूप तिथि निर्धारित की जा सकती है।
सर, मेरा एक और सवाल रहेगा, क्योंकि जो जेई डिप्लोमा परीक्षा, सर इसके अलावा मेरा एक और सवाल रहेगा कि छात्र लगातार इन दिनों वर्तमान में देखा जा रहा है राजस्थान में जो बेरोज़गार हैं वो धरना भी कर रहे हैं। अभी हाल ही में धरने की बात करूं, बाईस गोदाम स्थित जो प्रदर्शन स्थल है वहाँ पर भी छात्रों ने धरना दिया कि भर्ती परीक्षाओं को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। तो सर आप इस पर छात्रों को क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि सर छात्रों का यही कहना रहता है कि हम दूसरी जगह से आते हैं रोज़गार की तलाश में, फिर भर्ती परीक्षा किसी ना किसी कारण से अटक जाती है, तो हमारा भविष्य जो है तो वो अंधकार में हमें नजर आता है। तो सर छात्रों के लिए क्या कहेंगे?
इस मामले में ये कह सकते हैं कि उनकी समस्या वाजिब है और उनके प्रति अब मेरी पूर्ण सहानुभूति है, लेकिन भर्ती एक निर्धारित प्रक्रिया के तहत ही हो सकती है और उसमें एक जो न्यूनतम समय लगना ज़रूरी होता है वो लगता भी है। लेकिन हमारे या मेरे स्तर पे बोर्ड पे हम ये सुनिश्चित करेंगे कि किसी भी प्रकार की अनावश्यक देरी नहीं हो और इसके लिए ज़रूरी है कि भर्ती निष्पक्ष भी हो, पूरी तैयारी के साथ हो, पूरी ईमानदारी के साथ हो और पूरी पारदर्शिता के साथ हो। इन्हीं मापदंडों को ध्यान में रखते हुए मैं भर्तियों को पूरी करने की सुनिश्चित पूरा प्रयास कर रहा हूँ।
सर पहले जो कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष रहे डॉक्टर बी एल जाटावत, तो छात्रों ने लगातार उनके उनको पद से हटाने की उस वक्त बात कही थी क्योंकि पेपर में जो धांधलेबाजी की खबरें आ रही थी। अब सर आप नए अध्यक्ष बने तो छात्रों को आपके ऊपर विश्वास है, ज़्यादा विश्वास है। छात्र हम हमसे भी कहते हुए आए हमारे चैनल के माध्यम से कि उन पर हमें पूर्ण विश्वास है कि इनके कार्यकाल में जो है भर्ती परीक्षा जो है वो एकदम सही निष्पक्ष ढंग से आयोजित होगी। तो सर आप इस पर और क्या कहना चाहेंगे कि छात्रों में जो आपका विश्वास है वो कायम रहे?
नहीं, ये है कि भाई जो सरकार ने मुझ पर भरोसा जताया है और इवन शिक्षित शिक्षित बेरोजगारी की जो अपेक्षाएं हैं, मैं मेरी तरफ से मेरी जो श्रेष्ठ हो सर्वोत्तम हो सकता है वो पूरा करने का प्रयास करूँगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत के लिए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हरि प्रसाद शर्मा जी। इन्होंने तमाम मुद्दों पर बातचीत करी, बताया कि पटवारी हो या जेई जो डिप्लोमा की परीक्षा हो, इन पटवारी हो चाहे जेई डिग्री की परीक्षा हो, इसमें कब ये जल्द से जल्द परीक्षा आयोजित करवाई जा सकेगी। सर ने बताया कि एक नियमित प्रक्रिया को पूरा करके ही परीक्षा आयोजित करवा सक, करवाई जा सकती है, इसलिए थोड़ा सा इसमें वक्त लग रहा है। हम लगातार बेरोजगारों की आवाज़ यूँ ही उठाते रहेंगे और आप तक खबरें जल्द से जल्द पहुँचाते रहेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।